अब हम कॉन्सेप्ट समझेंगे Dose Response Relationship को। तो बेसिकली कई बार इसमें बच्चों को लगता है कि हम इसमें किस चीज़ को पढ़ने वाले हैं, किन किन चीज़ों को। तो इसमें हम टू द पॉइंट डिस्कस करते हैं कि Dose Response Relationship actual होता क्या है। तो बेसिकली Dose Response Relationship का ज़्यादातर एक तो आप जैसे फार्माकोलॉजी का जब लेबोरेटरी में जब आप, अ, फिफ्थ सेमेस्टर में डीआरसी बनाना स्टार्ट करते हैं, डोज रिस्पॉन्स कर्व, तो उसमें भी आप देखेंगे कि हम डिफरेंट डोजेज पे उस पर्टिकुलर ड्रग के रिस्पॉन्स को हम ग्राफ में उसको ड्रॉ करते हैं और उसको हम बोलते हैं डोज रिस्पॉन्स कर्व। बेसिकली जो स्टूडेंट ऑर्गन बाथ से हमको जो, अ, मिलता है वो होता है हमारा डोज रिस्पॉन्स कर्व। तो उसमें क्या है बेसिकली कि जैसे it is a graph between the dose of a drug administered on x-axis and the effect produced by the drug on a y-axis. तो x और y axis का क्या मीनिंग है ये आप समझ लेंगे। देखिए ये आपका एक ग्राफ है, इस ग्राफ में ये एक्सिस जो है वो x axis है और ये एक्सिस क्या है आपकी y axis. तो x axis में आप ड्रग को मेंशन कर रहे हैं उसकी डिफरेंट डोजेज। सपोज करिए यहाँ आपने एक डोज दी और एक डोज डिफरेंट डोज यहाँ पे इंक्रीजिंग ऑर्डर में या जैसे भी आपको देना है वो डोज दी, और उसके कंपैरिजन में इसका रिस्पॉन्स यहाँ तक आया और इस डोज पे रिस्पॉन्स यहाँ तक आया। तो ये एक्स एक्सिस पे आपने ड्रग को रखा, डोज को, और इस पे वाई पे रिस्पॉन्स को हमने देखा। तो वही बात को कहा गया है कि it is a graph between the dose of a drug administered on x axis and the effect produced by the drug on a y axis. Basically दो कंपोनेंट्स के बने होते हैं जो भी डोज रिस्पॉन्स कर्व की हम फार्माकोलॉजी में बात करते हैं। तो वो डोज प्लाज्मा कंसंट्रेशन कर्व होता है, राइट, कि आप डोज दे रहे हैं तो प्लाज्मा में वो ड्रग किस तरीके से, अ, रिस्पॉन्स दे रही है, राइट। तो मतलब डोज प्लाज्मा पे कितना कंसंट्रेशन है उसका क्या रिस्पॉन्स है। तो और एक होता है प्लाज्मा कंसंट्रेशन रिस्पॉन्स कर्व। तो बेसिकली एज प्लाज्मा कंसंट्रेशन जो होती है वो मोर क्लोजली रिलेटेड टू होती है रिस्पॉन्स की। मीन्स जैसे अगर हम, अ, डोज हमने कितनी ली, डोज हमने कितनी ली, इस बात पे रिस्पॉन्स ज़्यादा डिपेंड करेगा या इस बात पे डिपेंड करेगा कि प्लाज्मा में ड्रग कितनी रीचेज, अ, प्लाज्मा में उस ड्रग का कितना कंसंट्रेशन है। तो बट ऑब्वियस सी बात है कि प्लाज्मा कंसंट्रेशन रिस्पॉन्स कर्व जो होगा, as plasma concentration is more closely related to response, the graph between the plasma concentration and response is usually called dose response curve.
अब डोज रिस्पॉन्स कर्व क्या होंगे? ये डोज रिस्पॉन्स कर्व क्वांटल भी होते हैं और ग्रेडेड भी होते हैं। क्वांटल का मीनिंग होता है कि यहाँ पे हम डोज रिस्पॉन्स की जो बात होगी, डोज के भी भूल जाओ, जो रिस्पॉन्स होगा या तो वो रिस्पॉन्स होगा क्वांटल डीआरसी में या तो वो रिस्पॉन्स नहीं होगा। इसको इस एग्जांपल से समझा जा सकता है कि जैसे हम एंटीमेटिक ड्रग लिए, तो एंटीमेटिक ड्रग का बस सिंपल सा है कि आपकी वो वॉमिटिंग या तो स्टॉप कर रही है या तो नहीं कर रही है। अब इसमें एंटी एमेटिक इसलिए नहीं ली जाती कि वो वॉमिटिंग को कम कर दे, राइट। तो आपका फंक्शन यहाँ पे बिल्कुल क्लियर है कि वो वॉमिटिंग को रोक दे, मतलब कोई इफेक्ट ना हो, राइट। तो ऑल और नन फेनोमेना पे ये डीआरसी होती है। इसमें बेसिकली वाई एक्सिस पे हम नंबर ऑफ पर्सन को रखते हैं responding, number of person, number of person responding, और एक्स एक्सिस पे रखते हैं जो जितना प्लाज्मा कंसंट्रेशन हो उस ड्रग का। तो ये ऑल और नन फेनोमेना है। It is calculate, it is use to calculate ED fifty and L D fifty. देखिए अब इस क्वांटल डीआरसी का बेसिकली यूज क्या है, तो आपको इस कॉन्सेप्ट से ये समझ में आएगा। देखिए जैसे ये ऑल या नन फेनोमेना पे बेस्ड है, मतलब इफेक्ट होगा या तो नहीं होगा। तो इससे हम ये देख सकते हैं कि अगर नहीं हो रहा है तो कब तक नहीं हो रहा है और कब हो रहा है। मीन्स आप समझ रहे हैं, जैसे किसी एक पर्टिकुलर डोज को आप बढ़ाते जा रहे हैं तो वहाँ तक इस, एक इफेक्ट, जो इफेक्ट हम चाहते हैं वो नहीं हुआ, लेकिन एक सर्टेन डोज में एक सर्टेन इंटरवल के बाद वो इफेक्ट हो गया, तो हम अगर उस डोज को नोट कर लें तो हमारा एक वैल्यू ये पता लग जाएगी कि इस डोज पे हमारा इतना इफेक्ट आता है, और एक तो ये पता लग गई कि इन डोजेस पे हमारा इफेक्ट नहीं आता है। तो इस, इसलिए हम इसी कंसेप्ट के बेसिस पे हम इससे इफेक्टिव डोज ED50 और LD50 को कैलकुलेट करते हैं। देखिए मीडियन इफेक्टिव डोज क्या होता है, it is the dose that will produce the half of the maximum response. Maximum response का 50% जो रिस्पॉन्स होता है वो किस डोज पे आता है उसको बोलते हैं मीडियन इफेक्टिव डोज। अगर किसी ड्रग का मीडियन ED50 ज्यादा हो, मतलब उसका रिस्पॉन्स जो हो वो ज्यादा, ज्यादा डोज पर आए, तो 50% रिस्पॉन्स मैक्सिमम का ज्यादा डोज पर आए, तो इसमें क्लियर सी बात है, it means उसकी पोटेंसी बहुत ही क्या है, कम है, राइट। अगर मान लीजिए उसका 50% वाला जो मैक्सिमम रिस्पॉन्स है वो कम डोज पे ही आ जा रहा है, it means उसकी पोटेंसी ज्यादा है। इसी तरह मीडियन लीथल डोज की हम बात करेंगे तो it is the dose that will result in the death of the 50% of the animal receiving the drug. अब किस डोज पे 50% एनिमल डेथ कर जा रहे हैं, तो अगर कम डोज पे ही कर जा रहे हैं तो वो लीथल होगी ड्रग हमारे लिए। अगर ज़्यादा उसकी एल डी फिफ्टी की डोज ज़्यादा है, it means वो ड्रग हमारे लिए सेफ है। और यही वजह होता है कि इफेक्टिव डोज और लीथल डोज के बेसिस पे हम एक टर्म पढ़ते हैं फार्माकोलॉजी में जिसको बोलते हैं थेराप्यूटिक इंडेक्स। तो थेराप्यूटिक इंडेक्स क्या होता है? थेराप्यूटिक इंडेक्स क्या है कि जो ई डी फिफ्टी और एल डी फिफ्टी में कितना गैप है। अब देखिए ई डी फिफ्टी और एल डी फिफ्टी में जितना ज्यादा गैप होगा उतना ज्यादा किसी ड्रग का थेराप्यूटिक इंडेक्स होगा। It means आप कह सकते हो ऐसा नहीं है कि कोई ड्रग एक एम जी पे लीथल है और, अ, दो, अ, सॉरी, एक एम जी पे इफेक्टिव है और दो एम जी पे लीथल है, तो वो ड्रग की थेराप्यूटिक इंडेक्स बहुत ही नैरो हुआ। आप ये बोल सकते हो कि कोई ड्रग एक एम जी पे इफेक्टिव है और उसकी 500 एम जी जो है वो लीथल है, तो आप एक से लेके 400, 499 तक वो ड्रग को एम जी तक ले सकते हैं। It means उसका थेराप्यूटिक इंडेक्स काफी ज्यादा है। तो थेराप्यूटिक इंडेक्स क्या होता है? It is the measure of the safety of a drug. It is calculated as the ratio of L D fifty to the E D fifty. Drugs having high therapeutic index are safer, whereas those having low therapeutic index are more likely to be toxic. तो ये कॉन्सेप्ट यहाँ से, ये अब बेसिकली ये हमने किसमें समझा, क्योंकि हम एक पॉइंट की बात कर रहे हैं, चाहे इफेक्टिव डोज हो लीथल डोज, तो हमारा एक क्वांटल डीआरसी से ऑल या नन फेनोमेना। अब हम बात करेंगे ग्रेडेड डीआरसी की। तो ग्रेडेड डीआरसी में हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर है कि इसमें जिस तरीके से हम डोज बढ़ाते जाएँगे हमारा रिस्पॉन्स भी बढ़ता जाएगा। देखिए यहाँ पे लेस डोज हमने रखी, डोज नहीं मेंशन किया है कितना है, यहाँ पे लेस डोज रखी एक सर्टेन, आप कुछ भी एज्यूम कर सकते हैं, तो उसका रिस्पॉन्स हमारा यहाँ तक आया, राइट, ऐसे इतना रिस्पॉन्स आया आपका। जैसे ही हमने डोज बढ़ाई तो ये रिस्पॉन्स भी बढ़ गया। तो अब इसको बोलते हैं ग्रेडेड डीआरसी। तो when the response can be graded, example reduction in blood pressure means आप रिड्यूस कर रहे हैं ब्लड प्रेशर किसी ड्रग से, तो अगर आप उसकी ज्यादा डोज ले लेते हैं तो ब्लड प्रेशर ज्यादा रिड्यूस हो जाएगा। तो ये एक तरीके का क्या है, ग्रेडेड रिस्पॉन्स है। तो Y axis shows the magnitude of response. DRC, इसकी जो डीआरसी है वो बेसिकली किस तरह की है, हाइपरबोला इन शेप है, और हाइपरबोला इन शेप के साथ मैथमेटिकली कुछ कुछ प्रॉब्लम एसोसिएटेड है। उसकी वजह से हम क्या चेंजेस करते हैं, देखिए हाइपरबोला शेप है, आपको ये दिख रहा है हाइपरबोला शेप। तो एज कर्व्ड लाइन, इस कर्व्ड लाइन इसमें ज्यादातर लाइन आपकी यहाँ तक ये कर्व्ड है और इसमें यहाँ तक कर्व्ड है, तो ओवरऑल मैक्सिमम लाइन जो है वो कर्व्ड है। As curved line can not give good mathematical comparison, so usually the dose is converted to log dose to form log DRC, which gives a sigmoid shaped curve, जो कि क्या शेप देगा, सिग्मॉइड शेप कर्व देगा, हाइपरबोला से सिग्मॉइड शेप कर्व देगा। तो इस वजह से क्या होता है कि हम इसको, अ, लॉग, लॉग डोज की वैल्यू माइक्रोग्राम में ना लेके लॉग डोज हम लेते हैं, लॉग डोज में, राइट, लॉग कंसंट्रेशन लेते हैं। The middle portion which of the therapeutic importance, जो थेराप्यूटिक इंपॉर्टेंस है basically middle portion is a straight line in the log DRC. Log DRC में जो मिडिल पोर्शन जो स्ट्रेट लाइन होता है ये वाला, ये पोर्शन, ये बेसिकली आपका, अ, थेराप्यूटिक इंपॉर्टेंस रखता है। Another advantage of converting it into logarithm form is the large variation in doses can be plotted on the same curve. हम कई डोजेस के कर्व को एक साथ आरा-, आसानी से बना सकते हैं और ये भी एक वजह होती है डोज को लॉग वैल्यू में कन्वर्ट करने की। अब हम बात करते हैं कि देखिए हमारा जो ये रिस्पॉन्स था ग्रेडेड डीआरसी, उससे तीन एसोसिएटेड डेफिनेशन है जो हम यहीं पे पढ़ लेते हैं। देखिए हमने यहाँ पे देखा कि एक ड्रग लेस डोज पे जो रिस-, जितना रिस्पॉन्स कर रही है, ये ड्रग हायर डोज पे इतना रिस्पॉन्स कर रही है। तो अगर मैं किसी एक सर्टेन पॉइंट को ले लूं, सपोज करो यहां पर मैं इस ड्रग का ये देख लूं कि ये ड्रग का रिस्पॉन्स इतना है, इस पॉइंट पे ड्रग का रिस्पॉन्स इतना है, राइट। अब यहां पर जब मैं इसको एक्स्ट्रापोलेट इस तरीके से करूंगा तो ये पॉइंट यहां पे आएगा, तो ये रिस्पॉन्स मेरा कितना होगा, इस डोज कंसंट्रेशन पे होगा। तो बेसिकली इसमें जो है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो गया होगा आपके लिए, तो आपको इसमें इस तरीके से देखना है कि आपको तीन पैरामीटर्स यहां से एसोसिएटेड है, पोटेंसी, इफिकेसी और पोटेंसी, इफिकेसी एंड स्लोप। तो पोटेंसी और इफिकेसी बेसिकली क्या है, देखिए पोटेंसी में basically, uh, it is the measure of the amount of drug needed to produce the response. मतलब अगर सपोज करिए कि अमाउंट ऑफ ड्रग की इसमें बात करते हैं कि अगर कोई ड्रग सेम रिस्पॉन्स दे रही है एट लोअर डोज पे तो उस ड्रग को हम बोलते हैं कि ज्यादा पोटेंट है। जैसे हम यहाँ पे बोलेंगे कि drug A is more potent, इसका रिस्पॉन्स ज्यादा है एक किसी पॉइंट को लेके, इस पॉइंट को लेके रिस्पॉन्स इसका ज्यादा है। इफिकेसी की अगर बात करें तो इफिकेसी क्या है कि it is the maximum effect produced by the drug. तो यहाँ पे इफेक्ट मैक्सिमम कौन प्रोड्यूस कर रहा है, बी कर रहा है, तो बी का यहाँ पे क्या ज्यादा है, इफिकेसी ज्यादा है। More the peak of the curve greater the efficacy, it is clinically more important than potency. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि, अ, क्लिनिकली जो, अ, रिसर्चर के लिए इंपॉर्टेंट होता है वो इफिकेसी ज्यादा होता है in comparison to potency. In diagram B is more efficacy than drug A.
स्लोप की अगर हम बात करें तो देखिए if the DRC is steeper that means the response will increase dramatically with slight increase in dose. अगर स्टीपर है वो स्टीपर है तो अगर हम स्लाइट इंक्रीज करेंगे डोज का तो रिस्पॉन्स में ड्रामेटिकली चेंज होगा। और यही वजह होती है कि this drug having steeper DRC have narrow therapeutic index, उनका थेरेपेटिक इंडेक्स बहुत ही नैरो होता है, क्योंकि उसमें अगर जरा सी डोज किए तो डिजास्टर चेंजेस होंगे, मे बी वो लीथल हो जाए। यही वजह होती है कि नैरो थेरेपेटिक इंडेक्स बार्बिट्यूरेट का होता है, जबकि बेंजोडाइजेपिन का जो कर्व होता है वो स्टीप, लेस स्टीप होता है। इसीलिए हम बोलते हैं कि थेरेपेटिक ड्रग मॉनिटरिंग में हम बार्बिट्यूरेट को कंसिडर करते हैं, ना कि बेंजोडाइजेपिन को। ये एक नॉर्मल सा पॉइंट है, ये ऑलरेडी डिस्कस क्लास में किया जा चुका है कि in case of competitive inhibitor curve will shift to the right, that is now the same agonist will have less potency in the presence of antagonist. It does not affect the efficacy. In case of non-competitive inhibitor, there will be a flattening of DRC, efficacy decreases. It usually does not affect potency. If the antagonist is irreversible competitive, then there will be decrease in the potency as well as efficacy. तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, चूंकि इसको ऑलरेडी मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ कॉम्पिटिटिव और नॉन कॉम्पिटिटिव एंटागोनिज्म में, तो आप वहां से भी इसको कंसेप्ट को समझ सकते हैं। So this is all about आपका dose response relationship. Thank you very much.